केवल तीन दिन में सरसों में दो बुन डाल कर लगाओ, दस गुना तेजी से भैंकर लंबे घने बालोंगे, वो भी गारंटी के साथ, नमस्कार दोस्तों स्वागत है, रोगा नुसार में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो के साथ, दोस्तों बहुत स ये वीडियो बहुत ही खास है, इसलिए इसे बनाने का तरीका आप जरूर जालने और लाश्ट में जो चेह मिलाने वाले हैं, उसे आप जरूर मिला लीजिएगा, क्योंकि बालों के लिए अमरित से कम नहीं है वो, दोस्तों इस नुस्के को बनाने के लिए सबसे पहले हमन न कहने में मदद करेगा दोस्तों, अगर आपके बाल बहुत जादा जढ़ रहे हैं, तो ऐसे में मेथी दाने का यूज इस तरह से जरूर कर ले हैं, क्योंकि बालों पर अगर आप इसका यूज तरीके से करेंगे, सही तरीके से करेंगे, तो आपके बालों की ग्रोथ होना निश्चित है लेकिन इसे बनाने का तरीका आपको पता होना चाहिए इसमें जो एंटी फंगल एंटी माइक्रोवियल गुड़ होते हैं वो बालों पर और साथ ही साथ स्कैल पर अगर कोई इंफेक्शन है जिससे बाल बहुत ज़्यादा तूट रहे हैं क्योंकि आप स्कैल पर तो देख नहीं सकते हैं तो ऐसे में आप जब इसका यूज करेंगे तो बालों से जुड़ी सभी समस्याएक समाप्त हो जाएंगी और बाल तेजी से लंब और खने होंगे क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स होता ही है इस समय की बाल ज़डने की जी हां बाल तूटने की बहुत से लोगों के बाल हाथ में हम ऐसा आते रहते हैं कंगी में आ जाते हैं तो ऐसे में आप जरूर यूज करिएगा इसका दूस्तों आपको एक कटोरी ले लेना है औ आपको जादा बताने की जीवत नहीं है क्योंकि प्रॉणे समय से लोग सर्सों के तेल का ही यूज करते आ रहे थे और आज कल समय में तो कई तरह के तेल आ गये हैं जो की केमिकल यूटत होते हैं लेकिन जो पहले के लोग थे वो कच्ची घानी यानि की बहतरीन सर्सों के तेल का यूज करते थे जिसे उनके बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती थी आपको सो सकते हैं कि पहले के लोगों के बाल कितने लंबे और खाने होते थे लेकिन दोस्तों आज इस तरीके से अगर आप सर्सों का तेल यूज करेंगे तो विश्वास मानिये बालों की लंबाई बहुत ही तेजी से बढ़ने वाली है क्योंकि इसमें भरपूर मातरा में में ऐसा चुरेटेड होता है और भी कई तरह के फैट होते हैं साथ ही साथ है जब आप इसका यूज अपने बालों पर करेंगे तो बाल नरिस होंगे साइनी होंगे और इसके अलावा आप आपके स्कैल्प पर कोई प्रॉब्लम सोगी तो इसकैल्प की प्रॉब्लम भी समाथ हो जाएगी दोस्तों हमने यहां पर लगवग तीन चमच सरसों का तेल ले लिया है आप इस तेल को और भी बढ़ा सकते हैं अपने बालों की लेंथ के अनुसार क्योंकि कुछ लोगों क आपको इसे डाल लेना है बस बहुत ही आसान सा नुसका है दोस्तों आपको इसे गैस पर लेना है लो फ्लेम पर कुछ मिनट तक आप इसे पका लेजिए जब तक यह ब्राउन रंक करना हो जाए मेथी के दाने जब ब्राउन रंके हो जाएंगे तो आपको इसे गैस से उता को इस चाह शन्य में डाला देना है आप चाहिए तो इसमें जुमेठी का ट्यान है उसको भी जोब है लंगी जाएगा BUTP छुने से निकाल जाएगा दूसरा बीछान यह है कि आप कपड़े में डाल कर भी इसे निछोड़ हैं आप जब इसका यूज अपने बालों पर करेंगे तो बालों की ग्रोथ होना तो तय हैं और वो भी बहुत ही तेजी से और दोस्तों ध्यान लगाने का तरीका आपको पता होना चाहिए आगे वीडियो में आपको बताएंगे कि इसे लगाना कैसे है नेक्स्ट और लास्ट उस जिल को निकालिया जो आपके घर पर पोधिर से निकालना है आपको और अगर आप मार्केट का यूज कर रहे हैं तो आरवी एक चमच एलोवेरा जिल काफी होगा आपके बालों के लिए आप एक चमच अपने इस दूसक् repertoire में टोस्तों कोमीमाने होगी तक आपको बालों में लगाने मैं आसानी हो दोस्तों बहुत जान takeaway उंसका था और लगाना कैसे इसे घाल लेकिन अगर आपने हमारी चैनल को भी तक सबस्कारीब नहीं किया कि तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकोन जोर दबाएं और अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी से भी जानकारी मिले तो वीडियो को एक लाइक जलूर करें दोस्तो लगाना बहुत ही आसान है इस लुष्खे को आपको सब्ताह में तीन दिन लगाना है जी हां किवल तीन दिन अच्छे से मसाज करिएगा फिर पूरे बालों के लिंद पर लगाकर बालों को लपेड कर सो जाईएगा उसके बाद मॉनिंग में आप बालों को सेंपू से वास कर लिजेगा अगर हरवल सेंपू है तो बहुत ही अच्छी बात है आप हरवल सेंपू लगांगे तो बहुत करेगा